Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे टाइम, स्पीड और डिस्टेंस के प्रश्नों की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है RAILWAY एग्जाम के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, दो स्टेशन ए और बी एक सीधी रेखा पर है। दो स्टेशन ए और बी एक सीधी रेखा पर है, ठीक है, एक सीधी रेखा पर है। 110 किलोमीटर दूरी है, इन दोनों के बीच की दूरी है 110 किलोमीटर की, ठीक है, 110 किलोमीटर की दूरी है। एक ट्रेन सुबह 7 बजे से शुरू होती है और 20 किलोमीटर की रफ्तार से बी की ओर जाती है। सुबह 7 बजे शुरू हुई और कहां जा रही है? बी की ओर। तो ए से शुरू हुई है ना वो, तभी तो बी की ओर जाएगी, है ना। सुबह शुरू हुई है, ए से शुरू हुई है, तभी तो बी की ओर जाएगी। 20 की रफ्तार से जा रही है। कितने बजे? सुबह 7 बजे जाती है, 20 किलोमीटर की उसकी चाल है और कहां जाती है? बी की ओर जा रही है, ठीक है, बी की ओर जा रही है सुबह 7 बजे, 20 की रफ्तार से बी की ओर जाती है। एक ट्रेन सुबह 8 बजे से बी से शुरू होती है और 25 किलोमीटर की रफ्तार से ए की ओर जाती है। भैया 8 बजे कहां से शुरू हो रही है? बी से, 8 बजे, और ये जा रही है ए की ओर 25 की चाल से, ठीक है, 25 की चाल से। तो किस समय मिलेंगी वे, किस समय मिलेंगी, ये पूछा जा रहा है। चलिए अब मैं यहां पे एक चीज क्लियर कर देता हूं आपकी, देखिएगा। पहले तो टाइम क्लियर कर लो, टाइम बराबर कर लो। ये 7 बजे चली, ये 8 बजे चली, तो दोनों के बीच की दूरी 110 किलोमीटर है। ये वाली ट्रेन 7 बजे चली है ना, तो 7 बजे से लेकर 8 बजे तक 20 किलोमीटर चली है एक घंटा में, तो 20 चलेगी। 110 की टोटल दूरी है, जिसमें से एक घंटा में 20 चल जाएगी, तो अब बचेगी 90 की दूरी, है ना। अब ए और बी के बीच की दूरी कितनी बची? 90, क्योंकि एक घंटा ये वाली ट्रेन चल चुकी 7 बजे से लेके 8 बजे तक। अब इसका टाइम भी 8 कर लिया और इसका टाइम भी 8 कर लिया, दोनों का टाइम हमने अब 8 8 बना लिया, ठीक है। ए और बी की दूरी 90 बची। अब ये भी 8 बजे चलेगी और ये भी 8 बजे, क्योंकि एक घंटा में 20 किलोमीटर चल चुकी, वो हमने माइनस कर दिया, सही है। अब ये भी 8 बजे चल रही है, ये भी 8 बजे चल रही है। अब देखना ये 20 की चाल से चलेगी और ये 25 की चाल से, तो दोनों एक घंटा में 20 और 25 कितनी दूरी तय करेंगे? 45 की। एक घंटे में। भाई ये 20 की चाल है इसकी और इसकी 25 की चाल है। एक घंटा में ये 20 चलेगी, ये 25, दोनों मिलकर के एक घंटा में 45 चलेंगी। फिर से दूसरे घंटे में 45 चलेंगी, यानी कि 2 घंटे में वो 90 दूरी तय कर लेंगी, 2 घंटे में। तो 8 बजे के बाद में 90 दूरी तय हो रही है ना 2 घंटे में, 8 बजे के बाद में 8 में 2 घंटा जोड़ दो, यानी कि 10 बजे, सुबह के 10 बजे वो ट्रेन आपस में मिलेंगी, सुबह के 10 बजे यानी कि 10 एम पर। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब हो गया। क्लियर है सभी को? चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, एक कांस्टेबल एक चोर से 120 मीटर पीछे है। कांस्टेबल 21 मीटर प्रति मिनट और चोर एक मिनट में 15 मीटर दौड़ता है, कितने समय में कांस्टेबल चोर को पकड़ लेगा? देखिए ये हो गया सी फॉर कांस्टेबल और ये हो गया टी फॉर थीफ यानी कि चोर। कांस्टेबल चोर के पीछे है, ठीक है, इनके बीच की दूरी 120 मीटर है, फिलहाल में 120 मीटर है, लेकिन कांस्टेबल 21 मीटर प्रति मिनट दौड़ता है और चोर 15 मीटर प्रति मिनट, यानी कि ये एक मिनट में 21 मीटर दौड़ रहा है, ये एक मिनट में 15 मीटर दौड़ रहा है। जो कांस्टेबल है वो चोर से देखो कितना ज्यादा दौड़ रहा है, कितना तेज दौड़ रहा है, 6 मीटर प्रति मिनट तेज दौड़ रहा है। भाई ये एक मिनट में 15 मीटर दौड़ रहा है, ये एक मिनट में 21 मीटर दौड़ रहा है, तो जो कांस्टेबल है वो एक मिनट में 6 मीटर तेज दौड़ रहा है, यानी कि एक मिनट में 6 मीटर पकड़ लेता है। एक मिनट में 6 मीटर इसको पकड़ रहा है, क्योंकि एक मिनट में 6 मीटर ये ज्यादा दौड़ रहा है। अब टोटल दूरी इनके बीच की 120 है, जो कांस्टेबल है एक मिनट में 6 मीटर इसको पकड़ता है, तो टोटल पकड़ना कितना है 120, 6 से कटाओगे 20 मिनट, सवाल यही खत्म। ठीक है, 20 मिनट में पकड़ लेगा। पहला ऑप्शन हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, यदि ट्रेन की गति तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा है तो चलती ट्रेन की दिशा में 3 किलोमीटर पर घंटे की गति से चलने वाले व्यक्ति को पार करने में 500 मीटर लंबी ट्रेन को कितने सेकंड का समय लगेगा? बहुत अच्छा सवाल है, बेहतरीन क्वेश्चन है भाई, बहुत अच्छा सवाल। देखिएगा एक चीज है इस प्रश्न में, आप क्या कर रहे हो, व्यक्ति इस दिशा में जा रहा है, ट्रेन भी इसी दिशा में जा रही है, तो एक ही दिशा में जब चले तो क्या करते हैं भाई, अंतर, चालों का अंतर। ट्रेन इस दिशा में है और व्यक्ति इस दिशा में आए, या फिर दोनों ट्रेन आमने सामने से आए, तो उनकी चालों को जोड़ते हैं। ये बात आप हमेशा याद रखना। अब यदि ट्रेन की गति तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा है, चलती ट्रेन की दिशा में, चलती ट्रेन की दिशा में, यानी कि ट्रेन इस दिशा में चल रही है तो व्यक्ति भी इसी दिशा में चल रहा है, और इसी दिशा में चल रहा है तो फिर चालों का क्या करते हैं अंतर। तो ट्रेन की चाल तिरसठ है, व्यक्ति की चाल तीन है, दोनों की चालों का अंतर कर लो, तिरसठ में से तीन जाएगा, साठ बचेगा। ठीक है, अब ये किलोमीटर प्रति घंटा में है तो आंसर घंटे में पूछना चाहिए, लेकिन सेकंड में पूछ रहा है, मतलब चेंज करना पड़ेगा। छोटी यूनिट में आंसर पूछा तो छोटी यूनिट में चेंज करोगे, पांच बट्टे अठारह से मल्टीप्लाई करोगे तो छह से कटेगा तीन बार में, छह से कटेगा दस बार में, दस कमल पे पांच से कर दो पचास बट्टे में तीन, पचास बट्टे तीन। ये आपकी चाल आ गई मीटर प्रति सेकंड में चेंज होने के बाद। आपसे पूछ रहा है कितना समय लगेगा, समय पूछ रहा है तो समय बराबर क्या फॉर्मूला होता है, दूरी बट्टे चाल। समय बराबर दूरी बट्टे चाल होता है। तो दूरी कितनी है भाई, 500 मीटर की दूरी है, 500 लिखिए।
चाल कितनी है? चाल है पचास बट्टे तीन की। मीटर पर सेकंड में हमने चाल को चेंज कर लिया, पचास बट्टे तीन। अब इस तीन को यहां से हटा करके आप यहां ले जाओगे ऊपर, जो संख्या यहां होती है तीसरे नंबर पर ऊपर मल्टीप्लाई में पहुंच जाती है। ठीक है, चलिए जीरो से जीरो गया, पचास से दस बार में जाएगा, दस कमल पे तीन से करोगे तीस हो जाएगा। तो कितना समय लगेगा? तीस सेकंड का समय लगेगा। बी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ये प्रश्न टाइम स्पीड डिस्टेंस का सबसे इंपॉर्टेंट है। ठीक है, संजना चार किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से स्कूल जाती है और पांच मिनट देरी से पहुंचती है। यदि वह छह किलोमीटर पर घंटे की चाल से जाती है तो दस मिनट पहले पहुंचती है। उसके घर से स्कूल की दूरी कितनी है? बहुत बार यह प्रश्न पूछा जाता है, कभी ऐसा नहीं हुआ कि यह प्रश्न नहीं पूछा गया हो, और कठिन भी है, बहुत सारे बच्चे नहीं बना पाते इसको। इसको बनाने का मैं सबसे सरल तरीका बता रहा हूं, नोट कर लीजिएगा। Speed one into speed two, ठीक है, डिवाइडेड बाई स्पीड टू और स्पीड वन का अंतर, और गुना कर देना है समय। लेकिन याद रखना साठ डिवाइड में आएगा, यानी कि समय को साठ से डिवाइड कर देना है, समय आपका घंटे में है, वो अभी क्लियर हो जाएगा इसी प्रश्न में। स्पीड वन, पहली स्पीड कितनी है? चार की। स्पीड टू, दूसरी स्पीड है छह की, बटे में दोनों चालों का अंतर जो कि दो आ जाएगा, इंटू टाइम कितना है, समय कितना है, पांच मिनट का समय यहां पे है, दस मिनट का समय यहां पे, पंद्रह मिनट हो गए, दोनों टाइम को जोड़ लेना है, पंद्रह मिनट हो गए, और इसको क्या करना है, साठ से डिवाइड कर देना है। ठीक है, साठ से डिवाइड कर देना, यही चीज तो मैंने आपको बताई थी। चलिए अब क्या हो गया प्रश्न सॉल्व, पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, ठीक है, चार से चार कट गया और दो से कट जाएगा छह, तीन बार में क्या बचा, केवल और केवल तीन बचा। तो उसके घर से स्कूल की दूरी कितनी है, तीन किलोमीटर की है। यही है आपके सवाल का सही जवाब। आसानी से बना लोगे ना ये प्रश्न, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है बहुत, ये तो पूछा ही जाएगा। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, एक कार 108 किलोमीटर की औसत गति से एक चक्कर पूरा करने के लिए 15 मिनट लेती है। एक चक्कर को 12 मिनट में पूरा करने के लिए इसकी गति कितने किलोमीटर प्रति घंटे बढ़ानी चाहिए? देखिएगा, सबसे पहले तो मैं लिखूंगा पहले, जो पहले थी, फिर उसके बाद में जो अब होगी ना वर्तमान में वो लिखने हैं। ठीक है, देखो 108 किलोमीटर की औसत गति से एक चक्कर पूरा करने के लिए 15 मिनट लेती है। कितनी लेती है भाई? 15 मिनट वो लेती है, 15 मिनट। और बाद में एक चक्कर पूरा करने के लिए 12। अब देखना समय है ये, ये मिनट क्या है, समय ही तो है। और समय का मैं आपको बता रहा हूं जस्ट अपोजिट होता है चाल।
ठीक है, जस्ट अपोजिट, यानी कि 12 यहां आ जाएगा और 15 यहां आ जाएगा, जस्ट अपोजिट होता है। ठीक है, चलिए 12 से चाल हो गई 15, कितनी बढ़ गई चाल? चाल बढ़ गई आपकी 3 की। चाल कितनी बढ़ गई? 3 की। समझ में आया? चाल बढ़ गई 3 की। चलिए, पहले कितनी चाल थी? 12 की चाल थी, है ना। चाल कितनी की थी? 12 की। और यहां पे कितनी है? 108 किलोमीटर, यानी कि 12 बराबर 108 किलोमीटर। जब 12 बराबर 108 तो 1 बराबर कितना? 1 बराबर 9। जब 1 बराबर 9 तो 3 बराबर कितना? 27। क्यों? क्योंकि हमारी चाल कितनी बढ़ रही है? 12 से 15 हो रही है, 3 ही तो बढ़ रही है। 3 बढ़ने का मतलब कितना है? 27 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ रही है, 27 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ रही है। यही तो पूछ रहा था, इसकी गति कितने किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ानी चाहिए? 27 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ानी चाहिए। यही है प्रश्न का सही जवाब। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि 50 किलोमीटर पर घंटे की चाल से 200 किलोमीटर चलता है, यह 40 मिनट देरी से पहुंचता है। यदि वह 80 किलोमीटर प्रति घंटा से चलता है तो वह निर्धारित समय से कितने समय पहले पहुंचेगा? चलिएगा, बहुत अच्छा सवाल है। चाल भी है, दूरी भी है, समय नहीं है आपके पास, तो पहले समय निकाल लो। ठीक है, समय निकालो। समय बराबर दूरी बट्टे चाल, तो दूरी आपके पास कितनी है? 200 की है। चाल कितनी है? 50 की है। 0 से 0 गया, पचास पांच चौके बीस, यानी कि 4 घंटे का समय। ठीक है, 4 घंटे का समय। समय निकालो बाद में भी कितना समय लगेगा, यही तो पूछा है। समय बराबर दूरी बट्टे चाल, दूरी क्या है? दूरी तो वही 200 किलोमीटर की है। ठीक है, चाल क्या है? पहले चाल 50 की थी लेकिन अब चाल 80 की है। 0 से 0 कटेगा, 8 से कटाऊंगा, 8 दूने का 16, 4 बचेगा, नहीं जाएगा, 40, आठ पंजे चालीस, ढाई घंटा हो गया। ठीक है, ढाई घंटा हो गया। देखिएगा, ये 4 घंटे और ये ढाई घंटे, ये 4 घंटे और ढाई घंटे दोनों का अगर मैं अंतर करूं, 4 घंटे और ढाई घंटे का दोनों का अगर मैं अंतर करूं तो 4 घंटे में कितने होते हैं? छह चौके चौबीस, दो सौ चालीस मिनट, और ढाई घंटे में कितना हो गया? 150 मिनट। ठीक है, छह चौके चौबीस, दो सौ चालीस, और ये ढाई घंटे में कितना? 150 मिनट। ढाई घंटे में कितना? 150 मिनट। तो 240 में से अगर मैं 150 घटा देता हूं तो कितना आएगा? ये तो जीरो ही आ जाएगा लास्ट में। चार, चौदह में से पांच जाएगा नौ, दो में, एक में से एक गया जीरो, नब्बे मिनट का टाइम आया। यहां अंतर कितने का है? 90 का। समझ में आया ना? यहां कितने का अंतर है? 90 का। अब चलिए, हमसे बोला था यदि 50 किलोमीटर की चाल से 200 किलोमीटर चलता है तो 40 मिनट देरी से पहुंचता है, और यदि वह 80 की चाल से चलता है तो वह निर्धारित समय से कितने समय पहले पहुंचेगा? कितना समय पहले पहुंचेगा? दोनों की चालों का, दोनों के समय का मैंने अंतर कर लिया। यहां 40 मिनट देरी से पहुंच रहा है तो 40 माइनस कर दो, ठीक है, 40 मिनट देरी से पहुंच रहा था ना, 40 माइनस कर दो, 90 में से 40 माइनस कर दूंगा तो आंसर आ जाएगा 50। तो निर्धारित समय से कितने समय पहले पहुंचेगा? 50 मिनट वो पहले पहुंचेगा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। भाई एक लाइक तो बनता है। अब आप मुझे कमेंट करके ये बताइएगा कि ये वीडियो आपकी समझ में आया या नहीं आया, या फिर मुझे टाइम speed distance के और वीडियो बनाने चाहिए या नहीं, कमेंट में जरूर बताइएगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।